सराहना दिल से, हस्तक्षेप दिमाग से और समीक्षा विवेक से करने में समझदारी सिद्ध होती है, वरना तो फिर मौन ही सबसे ज्यादा बेहतर है। नमस्कार मेरे प्रिय दोस्तों और दर्शकों, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 16 मार्च के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं भी देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। जैसे कि आप जानते हैं आज 16 march 2023 है और दिन गुरुवार का है। आज विशेष एपिसोड आप सभी के लिए इस चैनल पर उपलब्ध है जो है बुध ग्रह का परिवर्तन। बुध ग्रह मीन राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, तो ऐसे में ये जो गोचर है इसका राशिफल आपको इस चैनल पर उपलब्ध कराया गया है। उसका उद्देश्य इतना है कि जो भी आप हैं मेष से लेकर के मीन राशि ये जान सकें, समझ सकें और उपाय कर सकें। अगर ये गोचर आपके लिए शुभ है तो इसका फायदा कैसे उठाएंगे और अगर यहां पर संघर्ष है तो ऐसे में उपाय करके कैसे इस समय को बेहतर बना पाएंगे, इन सभी की जानकारी इस एपिसोड में आपको उपलब्ध कराई गई है। तो ऐसे में भूलिएगा मत, चूकिएगा मत, इस एपिसोड को जरूर देखिएगा। वैसे आप सभी को यह भी बता दूं कि आज के दिन हम दिल्ली में हैं, तो अगर आप मिलने आना चाहते हैं, अपना kundali vishleshan करवाना चाहते हैं, तो सबसे ज्यादा बेहतर यही हो सकता है कि आमने सामने बैठ करके कुंडली का विश्लेषण किया जाए। अगर आप इसमें असमर्थ हैं, नहीं आ सकते, गुड़गांव रहते हैं, फरीदाबाद या नोएडा रहते हैं, तो ऐसे में ध्यान दीजिएगा, आप टेलीफोन पर भी बात कर सकते हैं। आपके लिए ये कह सकते हैं कि एक फैसिलिटी उपलब्ध कराई गई है कि जो इंसान स्वयं आकर के नहीं मिल सकता, अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान है और वहीं व्यस्त भी है। मैं अक्सर कहता हूं व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पर मस्त नहीं है पर व्यस्त पूरे हैं। तो ऐसे में टेलीफोनिक कंसल्टेंसी करके भी आप अपने जीवन की जो समस्याएं हैं उसका समाधान प्राप्त कर सकते हैं। आज के विशेष उपाय में ब्रह्म मुहूर्त आपने अक्सर सुना होगा, इसका विशेष महत्व क्यों है यह आज के एपिसोड में आपको मैं बतलाऊंगा। पंचांग की बात करते हैं, संवत दो हज़ार उन्यासी का चैत्र कृष्ण पक्ष चल रहा है। नवमी तिथि है दोपहर के चार बज के उनचालीस मिनट तक, जिसके बाद में दशमी तिथि आरंभ होगी। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहेगा, वहीं धनु राशि में चंद्रमा रहेगा और राहुकाल का समय आज के दिन दोपहर के डेढ़ बजे से लेके तीन बजे तक है। और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको सिर्फ एक बार मिलेगा, जो है सुबह के समय छह बज के पचास मिनट से आठ बज के बीस मिनट तक।
आज पूर्व दिशा में यात्रा करना आपके लिए शुभ साबित होगा, तो वहीं दक्षिण और आग्नेय दिशा यानी कि साउथ ईस्ट दिशा में दिशाशूल दोष लग रहा है, तो आपको दही खा करके फिर अपनी यात्रा आरंभ करनी चाहिए। आज शुभ ग्रह योगों का जो आपको साथ मिलने वाला है वो है आश्रय योग, गज केसरी योग, कल्पद्रुम योग, केंद्रुम भंग योग, अधम योग, उभयचर योग, पर्वत योग, काहल योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग। आप स्वयं के लिए कुंडली बनवाना चाहते हैं पर समझ नहीं आ रहा कि कुंडली कौन सी बनाए। Instagram पे, Facebook पे, यूट्यूब पर लाखों एडवर्टाइजमेंट्स देख रहे हैं कि दो सौ रुपए और तीन सौ रुपए में कुंडलियां बन रही हैं। तो ऐसे में संपूर्ण राजयोग जन्म पत्रिका के साथ में आप कैसे उस कुंडली को जांचेंगे, परखेंगे और समझेंगे? तो यहां पे आपको बता दूं कि संपूर्ण राजयोग जन्म पत्रिका जो है वो एक कंप्लीट एनालिसिस है आपके कुंडली की, यानी कि vedic jyotish के अनुसार आपकी कुंडली, लाल किताब के अनुसार आपकी कुंडली और उपाय, न्यूमरोलॉजी के अनुसार आपकी कुंडली और उसी के साथ में आपके कुंडली में जितने भी राजयोग हैं, दुर्योग हैं और वहीं समयोग हैं, सभी की आपको जानकारी उस एक कुंडली में, एक जन्म पत्रिका में मिल सकती है। अब यह आपके विवेक पर निर्भर करता है कि आप कौन सी कुंडली स्वयं के लिए मंगवाना चाहते हैं। और वहीं वर्षफल की जब बात आती है तो आज जिनका बर्थडे है उन्हें अपने लिए और अपने परिवार वालों के लिए वर्षफल जरूर बनवाना चाहिए। वर्षफल एक इन डेप्थ एनालिसिस होती है उस एक साल की जो आने वाला है। तो ऐसे में ये आप पर निर्भर करता है कि आप कैसे आगे बढ़ना चाहेंगे, कैसे अपनी राजयोग जन्म पत्रिका बनवाएंगे, तो वहीं वर्षफल के बारे में आप क्या और जानकारी पाना चाहेंगे। चलिए अब बात करते हैं आज के राशिफल की। शुरुआत करूंगा मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स मिलके आज के दिन को आपके लिए 75% सपोर्ट का बना रहे हैं। यहां पर सिर्फ हेल्थ वाइज थोड़ी समस्याएं यानी कि थकान, कमजोरी या फिर हेडेक आपको देखने को मिल सकता है, पर इसके अलावा हेल्थ में कोई भी समस्या नहीं उत्पन्न होगी। कमाने के नए स्रोत आज के दिन आपको मिलेंगे। तो वहीं जो भी नौकरी करने वाला है, खास तौर पे जो भी मार्केटिंग का जॉब करता है, जिसको मार्केट में ज्यादा घूमना पड़ता है, उसके लिए आज का दिन शानदार उपलब्धियों का बनने वाला है। लोगों से कमिटमेंट मिलना और वहीं एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ में आगे बढ़ना, ज्यादा पॉजिटिव और वहीं पे होपफुल रह करके आगे अपना काम करने का आज के दिन आपको मौका मिलेगा। यहां पर संतान के द्वारा और घर परिवार वालों के द्वारा भी बहुत प्रेम मिलने वाला है। तो आज के दिन खास तौर पे जो भी व्यापारी वर्ग का आदमी है या फिर डॉक्टर है, स्वयं की एक्सरे शॉप चलाता है या फिर डायग्नोस्टिक सेंटर चलाता है, उनके लिए आज का दिन शानदार बनने वाला है। आज ग्रीन कलर का अगर आप इस्तेमाल करें तो आपके लिए बहुत शुभ है। तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 9।
अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए एट्थ हाउस का चंद्रमा है, जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल दिन के लिए आज सिर्फ 35% आपको सपोर्ट मिल रहा है। ऐसे में एट्थ हाउस के चंद्रमा को जन्म तारा का साथ मिलना कहीं ना कहीं गुस्सा उत्पन्न करता है और लोगों की उंगलियां आप पर उठती है। आप माने या ना माने, आज सब कुछ सही करते हुए भी लोग शिकायत जरूर करेंगे। हर किसी के लिए बेहतर करने की जो आपकी आशा है, उम्मीद है, वो आप उससे आज के दिन सहारा छोड़ते हुए नजर आएंगे कि कितना भी कर लूं, हर कोई बार-बार कुछ ना कुछ कमी जरूर निकालता है। तो वहीं जीवन साथी के साथ में विवाद होने की संभावनाएं आज ज्यादा हैं। यहां पर उपाय के तौर पे कहूं, चाहे व्यापारी वर्ग का आदमी है या नौकरी करने वाला, आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए एक छोटा सा उपाय करें। सुबह जब ऑफिस में जाते हैं तो एक छोटी सी पोटली में सेंधा नमक और उसके साथ में सरसों, पीली सरसों जो होती है वो बांध करके लेके जाएं। अपनी जो ऑफिस की ड्रॉज है उसमें रख दीजिए या तो फिर अपनी जेब में रख दीजिए। इससे नेगेटिविटी जो है उससे आपका बचाव होता हुआ नजर आ सकता है। उपाय सरल सा है, करके जरूर देखिएगा। यहां पे चाहे हम हेल्थ वाइज बात कहें तो हेल्थ में भी रिकवरी के चांसेस ज्यादा बन सकते हैं। आज येलो कलर का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। तो वहीं शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। सेवेंथ हाउस का चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स मिलकर के ओवरऑल आज के दिन को 100% आपके लिए पॉजिटिव बनाते हैं। तो 100% पॉजिटिविटी के साथ में सबसे पहले सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है, तो वहीं लोगों का साथ और प्रेम दोनों ही आपको मिलेगा। चाहे हम मित्र कहें, घर वाले कहें, घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं और छोटे हैं, हर किसी का साथ आज के दिन आपको संपूर्ण तरीके से देखने को जरूर मिलेगा। आपकी कोई भी समस्या है उसका जल्द से जल्द समाधान होता हुआ नजर आएगा। तो वहीं जो भी इंसान आज के दिन कोशिश करेगा नए इनकम के सोर्सेज ढूंढने की और ज्यादा मेहनत करके और बेहतर कमाई करने की, तो उसके लिए आज के चांसेस बहुत ज्यादा बेहतर बनते हुए जरूर नजर आने वाले हैं। चाहे नौकरी करने वाला भी इंसान है तो जो भी आज के दिन श्रम करेगा उसका फल उसको जरूर मिलेगा। यहां पर खास तौर पे आज के दिन कोई भी यात्रा बिजनेस पर्पस से आप करते हैं तो इसमें आपको लाभ जरूर मिलेगा, फिर वो चाहे कलेक्शन के लिए हो या तो फिर नई डील के लिए दूसरे शहर जाना हो। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 1। अब बात करते हैं कर्क राशि की। आपके लिए सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं, पर विपत तारा का साथ है जो ओवरऑल सिचुएशन को आपके लिए 80% फिर भी पॉजिटिव बनाता है।
यहां पर अपने कंपटीशन से आगे बढ़ने के लिए जो भी आप मेहनत करेंगे वो जरूर रंग लाएगी। तो वहीं साजिशों से और प्लानिंग और प्लॉटिंग से बचने के नए-नए तरीके आपको पहले ही मिल जाएंगे, या तो फिर ये कहूं कि लोग पहले ही आपको आगाह कर देंगे कि ऐसी कोई परेशानी आपके लिए प्लान की जा रही है। सांसारिक सुख सुविधाओं की बात कहें तो दाम्पत्य जीवन में संतुष्टि की बात, पिताजी से बेहतर रिश्तों की बात कहें तो ये सभी चीजें आज के दिन आपके लिए जरूर देखने को मिलने वाली है। तो यहां पर खास तौर पे व्यापारी वर्ग का आदमी कोई भी अपनी यात्रा आरंभ करता है, चाहे शहर की सीमा के अंदर ही क्यों ना हो या तो फिर शहर के बाहर जाने की बात हो, तो दोनों ही यात्राएं आपके लिए आज के दिन बहुत ज्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकती हैं। यहां पर व्हाइट कलर का अगर आप इस्तेमाल करें तो आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 4। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए फिफ्थ हाउस का चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 70% सपोर्ट की बन रही है, क्योंकि फिफ्थ हाउस के चंद्रमा को संपत तारा का साथ मिलता है तो ऐसे में पॉजिटिविटी आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। पर कुछ दो बातें हैं जो आपको यहां पर सबसे ज्यादा ध्यान रखनी है। जुआ, सट्टा, गैम्बलिंग, इनसे दूर रहना है। तो वहीं घर की महिलाओं के लिए आज के दिन आपको ज्यादा एक्टिव रहना पड़ेगा। उनकी कोई समस्या है, कोई भी परेशानी है तो उसका जल्द से जल्द आपको समाधान करने के लिए आगे बढ़ना पड़ेगा, फिर वो चाहे सेहत की कोई बात हो या फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो। वहीं व्यापारी वर्ग का आदमी आज के दिन असमंजस में देखने को मिल सकता है। लोगों का साथ नहीं मिल रहा तो कहीं पे कंप्लेंट ज्यादा है, जिसको हम कहते हैं रिकॉल रेट जो है वो बढ़ रही है। कुछ बेचा था, आज आदमी वापस से आपको रिटर्न करने के लिए आ जाए, तो ये समस्याएं आज के दिन देखने को मिलेगी। खास तौर पे जो भी लोग ऑनलाइन काम करते हैं, ऑनलाइन सामान को बेचने का काम करते हैं, उनके लिए समस्या आज के दिन इस चीज की ज्यादा देखने को मिल सकती है। यहां पर शुभ रंग आपके लिए साबित होगा आज के दिन ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए फोर्थ हाउस का चंद्रमा है, पर मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स मिलके ओवरऑल दिन को आपके लिए 67% सपोर्ट का बनाते हैं। यहां पर चाहे हम व्यापारी वर्ग के आदमी की बात कहें या तो फिर नौकरी करने वाले आदमी की बात कहें, दोनों ही तरफ आज के दिन प्रेशर और वर्कलोड आप पर ज्यादा देखने को मिलेगा। आप कोशिश बहुत कर रहे हैं काम को पूरा करने की, पर लोड आज के दिन बढ़ता ही जाएगा। और ऐसे समय में खास तौर पे जहां लोगों का साथ मिल जाता था, आमतौर पर सपोर्ट मिल जाता था, कलीग्स जो थे वो मदद कर देते, तो वहीं सबॉर्डिनेट्स आराम से आपके काम को बांट लेते थे। आज इनकी अनुपस्थिति के कारण आपके काम के अंदर आपको ज्यादा ही परेशानी देखने को मिलेगी, तो वहीं खर्चे भी आज के दिन ज्यादा होते नजर आएंगे। यहां पर महिला वर्ग से पुरुष को खास तौर पर सबसे ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। आप कहना कुछ चाहते हैं, समझ कुछ और लिया जाए तो आपकी इज्जत पर आज के दिन उंगली उठाई जा सकती है, आपके कैरेक्टर पर आज के दिन उंगली उठाई जा सकती है। इंसान बहुत शुद्ध और साफ क्यों ना हो, पर जब कोई उंगली उठा देता है तो आसपास के लोगों का जो मानसिकता है वो बदल जाती है। तो आज यही चीज आपको भी देखने को मिलेगी कि कुछ ना किए हुए भी आपके ऊपर कोई ना कोई लालचिन या फिर जिसे हम कहते हैं कि उंगली उठा देना, कोई आरोप लगा देना, ये देखने को मिलता है। और अक्सर ये आरोप जो है वो वापस जब आपके लिए कुंभ राशि का चंद्रमा आएगा, वहां से आप इस चीज को फाइट करते हुए आगे बढ़ के रॉन्ग प्रूव कर देंगे। आज एक कंफ्यूजन से या फिर ये कहूं कि क्लाइंट्स के आने से, उनके कंफ्यूज करने से आपको लॉस उठाना पड़ सकता है, पर फिर 67% सपोर्ट भी तो है। इसके कारण ये कहूंगा कि आज के दिन सोच समझ करके कैलकुलेटिवली आगे बढ़ें और अपने काम को सीमित रखें तो आपके लिए ज्यादा बेहतर है। हर काम को आगे बढ़ाने के लिए कोई दिन होता है तो कोई दिन शांत रहने के लिए भी होता है, और आज वही दिन है। अपनी शांति बनाए रखें तो हर चीज का समाधान बहुत जल्दी मिल सकता है। समाधान आपके पास में पहले से उपलब्ध है, पर जब समस्याएं सामने आती है तो उनसे लड़ते हुए इंसान समाधान को भूल जाता है, और यही समस्या आपके साथ में देखने को मिलेगी। तो इसके लिए प्रेजेंस ऑफ माइंड आज के दिन आप में जरूर देखने को मिलना चाहिए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए एनर्जेटिक रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में शानदार 31 डॉट है और जन्म तारा का साथ है। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 75% पॉजिटिव बनती है। जो 25% आपको यहां पर पॉजिटिविटी में कमी देखने को मिलेगी वो सिर्फ और सिर्फ जन्म तारा के कारण है। तो ऐसे में अच्छे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिलना, तो वहीं कोई इन्वेस्टमेंट किए हुए के अंदर आज के दिन रिटर्न मिलना ये देखने को मिल सकता है। तो वहीं डिविडेंड का आना ये भी आज के दिन आपकी काफी समस्याओं को सुलझा सकता है। जो कई लोग कंप्लेंट कर रहे हैं कि अभी हमारे पास में पैसों की कमी है, मार्च का महीना चल रहा है, टैक्सेस पे करने हैं पर फंड्स नहीं इकट्ठे हो पा रहे, तो आज के दिन आपको ये देखने को मिल सकता है कि ये जो आपकी समस्या है इस पे विराम लग सकता है। जो समस्या है अब वो नई अपॉर्चुनिटी बनकर के आपके सामने आ सकती है। तो इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। और ऐसे समय में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी समस्याएं हैं, उसको अपने दोस्तों के साथ और परिवार के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मन भी हल्का होगा तो वहीं कोई ना कोई मदद के लिए हाथ ज़रूर आगे बढ़ेगा। यहां पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की।
वृश्चिक राशि के लिए सेकंड हाउस का चंद्रमा है, शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए 67% यहां पर सपोर्ट की देखने को मिलेगी। कंफ्यूजन ज्यादा हावी रहने वाला है, तो वहीं अनचाहे खर्चों का सामना आज के दिन करना पड़ सकता है। चाहे बिजनेस के अंदर कोई टूट फूट हो गई है, कोई मशीनरी अचानक से इमीडिएट रिपेयर मांग रही है, तो इनके अंदर आज के दिन जुगाड़ नहीं बल्कि प्रॉपर मेंटेनेंस की जरूरत पड़ने वाली है। चाह करके भी इन खर्चों से आज के दिन बचा नहीं जा सकता है। यहीं अपने कलीग्स के साथ में कोई भी बात है उसको बहुत ही विनम्रता से आगे रखने की जरूरत है। आज किसी के साथ में बात करते हुए किसी दूसरे की बुराई करने से स्वयं को रोकना है। तो वहीं आज चाहे मित्र ही क्यों ना हो, कोई भी बात कर रहे हैं तो उसके अंदर पहले दो बार सोचें कि क्या ये बात मुझे करनी चाहिए। अक्सर कहते हैं कि तीन चीजें होती हैं जिनको कभी भी किसी के साथ में शेयर नहीं करना चाहिए। सबसे पहले अपने घर की समस्याएं, दूसरा कितना कमाते हैं, और तीसरा क्या करने वाले हैं। इन तीन ही चीजों को आज के दिन आपको ये गांठ बांध के रख लेनी है कि इन तीन चीजों के बारे में आप किसी के भी साथ में बात नहीं करने वाले। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, तो वहीं शुभ अंक रहेगा आज आपके लिए नंबर 6। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो धनु राशि के लिए राशि भाव में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 38 डॉट्स मिलके ओवरऑल दिन को 100% से कहीं ज्यादा आपके लिए पॉजिटिव बना रहे हैं, जिसको हम भाग्योदय कहते हैं। तो आज के दिन वही स्थितियां आपको सामने देखने को मिलेगी कि भाग्यवशात चीजें अपने आप हुए जा रही हैं, जिसको हम कहते हैं कि ऑटो पायलट मोड पे चल रहे हैं। बस काम की शुरुआत आपने की थी, उसको सक्सेस तक पहुंचाना वो अपने आप होता हुआ नजर आने वाला है। तो वहीं कमाई भी आज के दिन शानदार होती हुई नजर आएगी। लोगों से जहां रिस्पेक्ट की प्राप्ति होगी, तो वहीं दूसरे कमिटमेंट जो दिए हैं आज के दिन पीछे जो हट रहे थे वो फिर से अपने कमिटमेंट को पूरा करने के लिए आपका हाथ जरूर थामेंगे। यहां पर रिफ्रेश्ड उठने से हेल्थ वाइज भी कोई समस्या देखने को नहीं मिलेगी। तो कोई परेशानी चल रही थी घर परिवार में तो उसका भी समाधान बहुत ही जल्द आज के दिन आपको मिल जाएगा। यहां पर पर्पल कलर का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा, तो वहीं शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 6। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है और वहीं वध तारा का भी साथ है। यहां पर 70% सिचुएशन ऑलरेडी आपके लिए नेगेटिव हो चुकी है, पर अष्टक वर्ग में 35 डॉट से 30% फिर भी आपको सपोर्ट मिल रहा है।
तो यहां पर कहीं ना कहीं घर परिवार वालों के साथ में विवाद, या घर परिवार वालों के साथ में भी नहीं, जो मेहमान आए हैं उनके साथ में कोई विवाद छिड़ता हुआ नजर आ सकता है। कई बार पॉलिटिकल या फिर करंट अफेयर्स को लेकर के जो बात छिड़ती है, मत अलग-अलग होने के कारण चीजें बहुत ही ज्यादा एलिवेट हो जाती हैं। तो यही देखने को मिलेगा कि जो डिबेट नॉर्मली एंटरटेनमेंट के लिए शुरू हुई थी, वहां पर अब क्रोध, आवेश उठना शुरू हो रहा है। यहां पर दूसरों को इंप्रेस करने की चाह खास तौर पे यंगस्टर्स में आज के दिन नुकसानदेह सिद्ध हो सकती हैं। अपने पास में जो पैसे हैं उनको बहुत संभाल करके आज के दिन रखने की जरूरत है। तो वहीं दूसरों के साथ में अगर झगड़ा हो जाता है, मन मुटाव है, तो उसको आज के दिन वैसे ही छोड़ के आगे आगे बढ़ जाना आपके लिए ज्यादा बेहतर सिद्ध होगा। कहीं कहा सुनी ज्यादा हो जाए या फिर झगड़ा बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो आप मान करके चलिए कि स्वयं को ही नुकसान पहुंचाने की स्थिति सामने उभर करके आएगी। फिर वो चाहे मित्र हो, कोई रिश्तेदार हो, तो यहां पर हर किसी के साथ में बहुत ही सोच समझ करके बातें करनी है। आज खास तौर पे जो भी व्यापारी वर्ग का आदमी है, कोशिश बहुत करेगा कमाने की, पर संतुष्ट नहीं होगा। कमाई होगी पर संतुष्टिप्रद नहीं होने वाली, तो इसके कारण कोई भी और खर्च करने की आज के दिन सोचिएगा मत। यहां पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए राशि भाव से 11th house में चंद्रमा है, वहीं वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन जो आज आपके लिए बन रही है वो है 70% पॉजिटिविटी की। 11th house का चंद्रमा जहां आपके सभी प्रयास सफल करेगा, तो वहीं आपकी इनकम के अंदर भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। इन्वेस्टमेंट की बेहतर अपॉर्चुनिटी आएगी, तो रेंटल इनकम के आने से या फिर बंदोबस्त होने से आपकी काफी समस्याओं का आज के दिन आपको समाधान मिल जाएगा। यहां पर जिसको हम कहते हैं कि हैप्पी हार्मोन्स आज के दिन आपको बहुत ज्यादा एक्साइट भी कर रहे हैं, तो वहीं आपको खुश भी कर रहे हैं। तो यहां पर यह भी देखने को मिलेगा कि दूसरों के साथ में अपनी खुशी बांटना, अपनी एक्टिवनेस के साथ में चीजों को और बेहतर बनाने की कोशिशें आज के दिन आपकी लगातार देखने को मिलेगी। यहां पर एक अच्छी खबर कहें या फिर ये कहें कि राहत की बात है, अगर आपके साथ में कोई भी न्यायिक मामला चल रहा है, पुलिस केस है, कोर्ट केस है, कोई भी ऐसी चीज चल रही है, तो उसमें आज के दिन बाइज्जत बरी होने वाली बात हो सकती है। ओवरऑल दिन आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। परिवार वालों का साथ मिलेगा तो वहीं कमाने के भी नए अपॉर्चुनिटीज आपके सामने लगातार देखने को मिलेगी। ग्रीन कलर का इस्तेमाल करना आज आपके लिए बहुत शुभ साबित हो सकता है, तो वहीं शुभ अंक आज के दिन रहेगा आपके लिए नंबर 6। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो मीन राशि के लिए 10th house का चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आज आपके लिए 100% पॉजिटिव बन रही है। ऐसे में अगर कोई स्पेशल दिन है तो ये तो मान करके चलिए कि बहुत अच्छे गिफ्ट्स की आज के दिन प्राप्ति होगी, और अगर ऐसा नहीं है, कोई स्पेशल दिन नहीं है, तो मान करके चलिए आप स्वयं ही आज के दिन को स्पेशल बनाने के लिए जरूर आगे बढ़ेंगे।
अच्छी कमाई के साथ में घर परिवार का साथ भी मिलेगा, तो घर परिवार वालों को शाम के समय कहीं बाहर ले जाने, घूमने के लिए ले जाने के लिए भी आप जरूर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे अपने परिवार का साथ और दाम्पत्य जीवन में सुख संतुष्टि भी देखने को मिलेगी। तो वहीं कोई चीज की बहुत समय से जो ललक थी, चाह थी, वो आज के दिन पूरी होती हुई नजर आ सकती है। घर के अंदर मेहमानों के आने से जहां ताजगी और पॉजिटिव एनवायरनमेंट बढ़ता हुआ नजर आएगा, तो वहीं आज घर के अंदर एक नए मेंबर, अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो ड्यू डेट है वो आ चुकी है, अब डिलीवरी किसी भी दिन होने वाली है, तो ऐसे में मान सकते हैं कि आज का ही वो दिन है कि रिश्तों में आज के दिन प्रमोशन देखने को आपको मिल सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि ब्रह्म मुहूर्त का ही विशेष महत्व क्यों है, इसका लाभ क्या है। तो रात के अंतिम प्रहर को, लास्ट फेज को ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। चाहे हम कहें ऋषि मुनि या साधक, वो इस मुहूर्त का विशेष महत्व बताया करते हैं। उनके अनुसार ये समय निद्रा यानी कि नींद को त्याग करके सर्वोत्तम फल प्राप्त करने का है। ब्रह्म मुहूर्त में उठने से सौंदर्य, बल, विद्या, बुद्धि और स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। तभी आप कोई भी बिजनेसमैन को देख लीजिए, वो हमेशा एक ही चीज कहेगा कि मेरा दिन सुबह साढ़े चार बजे शुरू होता है। सुबह साढ़े चार बजे उठ करके हम बोलते हैं कि सभी काम हम बहुत जल्दी कर लेते हैं, पर इसके पीछे का उद्देश्य और है। सूर्योदय से चार घड़ी लगभग की डेढ़ घंटे पूर्व ब्रह्म मुहूर्त में ही जाग जाना सबसे बेहतर बताया गया। और इस समय सोना, जो हम सोते हैं, नींद लेते हैं, ये शास्त्र निषिद्ध बताया गया है। यहां तक कि साइंटिस्ट भी अपनी रिसर्च के द्वारा ये बताते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में वायुमंडल प्रदूषण रहित यानी कि पोल्यूशन फ्री रहता है, और इसी समय जो हमारा वायुमंडल है वो ऑक्सीजन यानी कि प्राण वायु की मात्रा सबसे ज्यादा अधिक बताई जाती है, जो कि लगभग इकतालीस परसेंट, इकतालीस प्रतिशत है। तो ऐसे में फेफड़ों की शुद्धि के लिए ये बहुत अच्छा समय हो गया, एक्सरसाइज के लिए बहुत अच्छा समय हो गया, मेडिटेशन के लिए, अपने आप को ईश्वर से जोड़ने के लिए तो इसको सर्वोत्तम समय माना गया है। वहीं शुद्ध वायु मिलने से मन मस्तिष्क भी स्वस्थ बन जाता है। वहीं आयुर्वेद के अनुसार अगर आप देखें तो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर के टहलने से शरीर में संजीवनी शक्ति का संचार होता है, और यही कारण है कि इस समय बहने वाली हवा को अमृत तुल्य कहा गया है। इसके अलावा यह समय स्टडी के लिए भी सर्वोत्तम बताया गया है। तभी जो एग्जाम देने वाले बच्चे होते हैं बोर्ड एग्जाम्स देते हैं, अक्सर बात करते हैं कि मुझे 4 बजे उठा दीजिएगा, मुझे 3:30 बजे उठा दीजिएगा, तो सबसे जल्दी उठ करके मैं रिवाइज करूंगा। और रिवाइज करने से ग्रास्पिंग पावर बढ़ती है, बहुत ईजीली आपको चीज़ों को याद करने की जो क्षमता है वो बढ़ जाती है। तो रात को आराम करने के बाद में सुबह जब हम उठेंगे तो शरीर और मस्तिष्क दोनों में ही स्फूर्ति और ताजगी बनी रहेगी। प्रमुख मंदिरों की जब बात होती है तो उनके पट भी ब्रह्म मुहूर्त में खोल दिए जाते हैं। भगवान का श्रृंगार और पूजन भी ब्रह्म मुहूर्त में किए जाने का विधान बताया गया है। और ब्रह्म मुहूर्त के धार्मिक, पौराणिक और व्यवहारिक पहलुओं को और लाभ को जान करके हर रोज इस शुभ घड़ी में जागना आप शुरू अगर कर दें तो आपको भी बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स जरूर मिलेंगे और ये गारंटी के साथ मैं कहता हूं। इस वक्त जाग करके इष्ट या तो फिर भगवान की पूजा, ध्यान करना, मेडिटेशन करना, पवित्र कर्म करना, ये बहुत शुभ बताया गया है। और इस समय ज्ञान, विवेक, शांति, ताजगी, निरोग और सुंदर शरीर, सुख और ऊर्जा के रूप में ईश्वर कृपा बरसाते हैं। इस तरह शौक और मौज या तो फिर आलस्य के कारण देर तक सोने के बजाय इस खास वक्त का अगर आप फायदा उठा लें तो बेहतर सेहत के साथ में सुख, शांति और समृद्धि भी आपको मिल सकती है। कई लोग कहेंगे कि इतनी जल्दी उठने से फायदा क्या है, तो ये फायदा ही आपको बताया है। इसके बाद में लोग ये भी कहेंगे कि बड़े-बड़े करोड़पति और अरबपतियों को देख लें तो वो भी इतनी जल्दी सुबह नहीं उठते। तो मेजॉरिटी जो बिलियनर्स आप देखेंगे, मिलियनर्स आप देखेंगे, वो इस समय का सदुपयोग करते हैं। लोग कहते हैं कि पूजा पाठ से क्या होता है। अपने जीवन के सबसे कठिन समय में स्टीव जॉब्स, जिमी हेंड्रिक्स, उसी के साथ में बिल गेट्स भारत में ऋषिकेश में आए थे। तब उन्हें मेडिटेशन और प्रार्थना की शक्ति के बारे में पता चला और वहां से आज तक का समय देख लीजिए, सिर्फ बिल गेट्स ही आज की तारीख में जिंदा हैं, बाकी सभी यानी कि जिमी हेंड्रिक्स हुए, स्टीव जॉब्स हुए, इन्होंने अपनी जिंदगी में वो सब कुछ पाया जिसके वो हकदार थे। इसका मतलब ये नहीं है कि यहां पे आने भर से ऐसा हुआ, कर्म भी साथ निभाता है तो भाग्य भी, पर प्रार्थना की शक्ति ये भी तो अपना असर दिखाती है। तो जो नवयुवक हैं जो कहते हैं कि हिंदू शास्त्र, हिंदू धर्म हर चीज गलत बताते हैं, तो हर चीज के पीछे एक साइंटिफिक रिसर्च जरूर है। साइंटिस्ट तो अब जाकर के पता करना शुरू किए हैं, हमारे ऋषि मुनियों ने तो बहुत पहले ही चीजों को बता दिया था, अब उन्हीं चीजों को फिर से रिसर्च करके एक स्ट्रांग बेसिस बना करके आज के दूसरे लोग अपने आप का नाम बनाने की कोशिश करते हैं।
जब तथ्य सामने हैं तो उन्हें स्वीकार क्यों नहीं किया जाता? सोचिएगा जरूर। हमेशा की तरह प्रार्थना यही करूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।